नमस्कार दोस्तों मेरे नाम विजय है विजय विएस यूटुब चैनल में स्वागत करता हूँ उमीद करता हूँ दोस्तों आप सब सेफ二्टों थोड़ा दिन से में थोड़ा लाए रहा हूँ थोड़ा वीडियो जालने में फिएकत हो रही है मैंने एक नया कंपनी जॉइन किया है तोड़ा फिरेंशियल प्रॉलम के वज़े से तोड़ा टाइम मैनेज करने में तोड़ा दिकत हो रही है मैं शायद संडे संडे में वीडियो बनाने के लिए ट्राइ करूँगा विकली वन वीडियो दालने के लिए और जो इस सुरी में हम जो इन्फोर्मेशन के बारे में देखेंगे वह के टॉप त्री प्रीमियम एलेक्ट्रिक स्कूटर जो अभी फिलाल मार्केट में है रीसेंट जो संडे पर आगेस्ट 15 पर दो गाडियां जो लॉंच हुआ था उला एलेक्ट्रिक और सिंपल एनरजी यह दोनों वेकल के बारे में भी इन्फोर्मेशन देखेंगे और जो एतर एनरजी है उसका भी इन्फोर्मेशन इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों मैं थोड़ा इन्फोर्मेशन में मैंने बुक में लिख कर रखा है उसका प्राइज होना देऊ रेंज चार्जिंग टाइम टॉप स्पीड वाला फार चार्जिंग कितने दिर में होता है एक्सेलरेशन फीचर्स और प्राइस का यह एक एक करके बात करेंगे अगर हम रेंज की बात कर रहें पहला जो गाड़ी आता है वह आके ओला एलेक्ट्रिक है 181 किलोमेटर का रेंज यहां के क्लेम करते हैं यहां के प्रो वाला मॉडल है दोस्तों जो ओला एलेक्रिक का जो भी इन्फोर्मेशन में इस वीडियो में बात कर रहा हूं वहां के प्रो वाला मेंने तरह से मैच करती है और एतर एनर्जी आके आपको 116 किलोमेटर का रेंज आके कंपनी क्लेम करती है सिंगल चार्ज पे मगर रियल वर्ल कंडिशन आके सिर्फ 85 किलोमेटर है कंपनी के तरफ से भी उतने ही रेंज का के कमेटर है और वोलाइट एलेक्रिक जो 181 जो बात हो रही है यह अभी तक कोई भी टेस्ट नहीं किया है जो कंपनी क्लेम कर रही है उस पर हम डिपेंड नहीं कर सकते हैं बहुत सारे टेस्ट राइट्स लेना पड़ेगा तभी आमको एक्जाक्ली जो रियल वर्ल कंडिशन का जो रेंज है वो पता चलेगा और जो सिंपल एनरजी इस वाले सेग्मेंट में जो रेंज जो ज्यादा जरी है वह आके 236 किलोमेटर है और रियल वर्ल कंडिशन में 203 देने का कम्पनी आके क्लीम करती है अगर हम रेगलर चार्ज टाइम जो होती है उसकी बात करें वोला एलेक्टरिक आके शिक्स आर्स तर्टी मिनिट्स लेती है जिरो टू एटी या जिरो टू फुल होने के लिए शिक्स आर्स तर्टी मिनिट्स लगती है चार्ज होने के लिए वही एतर आके आपको 4 आर्स 45 मिनिट्स टाइम लेता है और सिंपल एनर्जी आके 2.5 आर्स लेता है विद 15 आम सॉकेट दू बाकी का दो आके में सॉकेट के बार में बात नहीं किया है इसलिए कि मुझे अगर करेंट से इंफोर्मेशन बता नहीं है उसके बार में मैं बात नहीं करता हूं यह मेरा पहले से ही इम मोटर रहा है जो जो भी पता हूँ वही में बात करता हूं और रेगलर चार्जिंग में भी सिंपल एनर्जी ने बरबर काम किया है 2.5 आर्स आके परवाह नहीं है इतना जल्दी भी नहीं है मगर रेगलर चार्जिंग का जो टाइम होता है उसमें सिंपल एनर्जी थोड़ा आगे है और जो फास चार्जिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट है उसकी बात करें पहला जो कंपनिया तब वह आके एतर एनर्जी है 1.5 किलोमेटर पर मिनिट का चार्ज आके यह चार्ज होती है अगर हम ओला इलेक्ट्रिक की बात करें 50 परसंट चार्ज आके 18 मिनिट्स में चार्ज होगा करके कंपनी ने बताया है मगर अभी तक फास चार्जिंग का ओप्शन आके कई पर इंस्ट्रॉल नहीं है जैसे दिलिवर्स उन लोग कमिंग मंस में करेंगे उसी तरहीं कैसे उन लोग चार्जिंग इंफरस्ट्रेक्चर भी रेडी करेंगे एतर एनर्जी के लिए कुछ अच्छु नहीं अलड़ी उन लोग के पास बहुत सरा फास्ट चार्ज का स्टेशन से मगर ओला एलेक्ट्रिक आगे फास्ट चार्जिंग का स्टेशन दालेगा और जो सिंपल एनर्जी है या के 2.5 किलोमेटर पर मिनिट का चार्ज हो सकती है इन लोग भी फास्ट चार्जिंग का उप्शन आके आगे इंस्टॉल करेंगे और रेगलर चार्जर तो गर पे इंस्टॉल कर देंगे उसमें कुछ इश्यू नहीं है और जो टॉप स्पीड की बात आती है तो एतर आके 90 किलोमेटर का टॉप स्पीड देती है उसी जगह पे आपको सिंपल एनर्जी है कि 105 किलोमेटर का टॉप स्पीड मिल जाती है और ओला एलेक्ट्रिक का के आपको 115 किलोमेटर का रेंज देती है तो निसमों टॉप स्पीड आके सिटी में उद्ना हम ट्राइन नहीं कर सकते मैक्सिमम जो पेट्रोल पौवर्ड में ही जो जा पाता है मेट्रो सिटीज में वो सिर्फ 40 किलोमेटर है या मैक्सिमम फिफ्टी हम जा सकते हैं अगर उससे ज्यादा जाते हैं अगर हमको कंट्रोल नहीं हो पाता है तो एक्सिडेंस होने का बहुत ज्यादा चांसे से तुड़ा समाल के चलाएं कोई भी आके सपोर्ट नहीं करेगा और एक्सिलेरेशन की जो बात आती है अगर उसकी बारे में बात करें ओला एलेक्ट्रिक का जो आई प्रो जो मॉडल है वो आके जेरो चुप-की जो आएक्सिलेरेशन टाइम है वो आकेत्री सेकेंड लेती है और एथर एनरज आके 3. … आके एक्सिलेरेशन टाइम आके लेती है और सींपल एनरजिया के 2.95 सेकेंड है इसमे भी सिंपल एनरजी आके तोड़ा आगे है दुसाू दोस्तों बाखी कंपनी के जो फीचर्ज या जो प्राइज इन लोग ये करेंगे या जो रेंज जो बता रहे हैं सिंपल एनर्जी आके आगे है बले ही उनका प्रेजन्टेशन आके अच्छा नहीं था समझ सकते हैं दोस्तों जो फाउंडर है वो आके स्टार्ट अप सिग्मेंट से आते हैं और वोला एलेक्ट्रिक का जो फोंडर है वो आके वोला कैप साके चला रहे हैं बहुत साल से उनको प्रेजन्टेशन देना या किस तरीके से बात करना या कि क्लियरली समझ में आता है कि प्रेजन्टेशन में वो गलती भी करते तो कुछ इशू नहीं है हमको स्क्रीन पर सब कुछ दिखाई देता है वही आके उन लोग एक्सप्लेशन करेंगे उसमें कुछ दिखत नहीं होनी चाहिए मगर जो सिंपल एनरजी ने जो वर्क किया है वह बेस्ट है बहलें बले उनको कुछ explain करने के लिए नहीं आ रहा है दिकत नहीं है मगर उनके तरफ से जो प्रॉडेक्ट आया है वो बेथर है अगर फीचर की बात करें सबी वेहिकल्स में तीनों ब्रैंड में आपको 7 इंच का TFT स्क्रीन मिल जाती है और फार्ट चार्जर का जो गाइड जो होती है जो लोकेशन किस लोकेशन पे फार्ट जर अवलेबल है वो पॉइंच का भी अडिशन सभी वेहिकल्स में अवलेबल रहेंगे कि अगर हम एक्स्ट्रा फीचर की बात करें सिंपल एनर्जी में आपको टायर प्रेशर मॉनेटरिंग का जो सिस्टम है अपका टायर में कितना प्रेशर है वो दिखाने का सिंपल एनर्जी में यहां के स्टैंडर्ड है एतर में future में मिल सकता है मगर ओला में option नहीं है एतर नहीं है confirm कि future जो अपडेट्स रहेंगी उसमें आके ओप्शन आके add किया जाएगा और अगर हम price की बात कर रहें सबसे ज्यादा यहां के price वाला ही है अगर हम ओला की बात करें ओला एलेक्ट्रिक की 1,10,000 आके after subsidy आता है एक शोरूम डली का जो आई प्रोव वाला मॉडल है उसी के बार में मैं बात कर रहा हूं without subsidy आके 1,29,999 पड़ता है जो next गाड़ी है वो आके simple energy है जो without subsidy जो 1,10,000 जो launch हुआ है यह बैंगलूर का एक शोरूम हो सकती है क्योंकि इनोंने exactly कि दर का करके नहीं बताया है जो बैंगलूर में launch के है बैंगलूर वाला start-up है बैंगलूर का एक शोरूम प्राइस आके 1,10,000 है और या के subsidize होने के बाद price और भी कम हो सकती है या के आगे जब deliveries जब start करेंगे या showrooms जब इन लोग यह करेंगे तब clear information पता चलेंगे जो तो एतर 450 एक्स जो है वह आके 1,32,000 आता है आफ्टर सब्सीडी विताउट सब्सीडी आके 1,44,500 होता है कि दोस्तों यह जो information से इससे ज्यादा के जो वेहिकल सम टेस्ट्राइव करेंगे यह तर का तो बॉचरल लोग अलड़ी experience करके रहेंगे उसका प्लेस मैनेस सबको पता रहेगा मगर सिंपल एनर्जी और ओला एलेक्ट्रिक आके आप टेस्ट्राइड जाने के बाद कीजिए कि आपको वह सूट करता है कि नहीं करता है कि पोला का शायद शोरूम नहीं रहेगा उन्होंने जो को डिसाइड के आट होम डेलवरी करने का उप्शन उसमें आपको टेस्ट्राइड मिल सकता है अगर उन लोग होम डेलवरी भी ऑप्शन यह कर रहें पहले ट्रेस्ट्राइव का उप्शन पूच के उसके बाद जो रिमेनिंग अमॉंट होती है वह पेखीजिए और जो सिंपल एनरजी है शायद इन लोग शोरूम का प्लान कर रहें पर शोरूम का प्लान कर रहें तो कुछ दिक्कत नहीं है इन पर्सन आके एक्स्पिरेंस करने के लिए मिले गए जरूर सभी वेहिकल्स आके टेस्ट्राइड कीजिए आपको जो बेस्ट लगती है आप आपका जो मनी आप इन्वेश्ट कर रहें वह आके आप चूज कर सकते हैं उमीद करता हूं यह वीडियो आपको यूसफुल रहा बहले ही है टूम टूल मिनिस का वीडियो बनाए दोस्तों मैं जो भी इंफोर्मेशन मैं शेर करना चाहता था जो लिखके रखा था वह आके में ने शेर किया है अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए मैं अगले वीडियो पर मिलता हूं जब भी आप बाहर जाते हो तोड़ा सेफ से रही है मास जरूर पर नहीं है हैंड सैनिटाइजर का बॉटल जरूर आपके साथ रखे है दोस्तों यह बहुत ही डिफिकल्ट टाइम है मगर सेफ रही है मैं आपको अगले वीडियो पर मिलता हूं थैंक्यू